हेलो बच्चों, आज मैं आपको आपकी हिंदी पाठ्य पुस्तिका के पाठ तीन एवं पाठ चार, जिसे पहले भी पढ़ाया जा चुका है, उसे एक बार पुनः समझा रही हूँ। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले पाठ तीन, क्यों क्यों लड़की। इस पाठ की लेखिका हैं महाश्वेता देवी जी। और आप जैसे पहले भी कहानी पढ़ चुके हैं तो बिल्कुल संक्षिप्त में मैं आपको कहानी एक बार फिर से समझा देती हूँ। ये कहानी मोइना नाम की एक लड़की की है, जो कि सबसे प्रश्न करती थी और प्रश्नों की बौछार लगा देती थी। इसी वजह से डाकिया बाबू ने उसका नाम रख दिया था क्यों क्यों लड़की। उसके मन में हमेशा ये प्रश्न उठते थे कि क्यों मुझे नदी से पानी लाने के लिए मीलों चलना पड़ता है, हम पत्तों की झोपड़ी में क्यों रहते हैं, हम दिन में दो बार चावल क्यों नहीं खा सकते, वगैरह वगैरह। इस तरह के कई प्रश्न उसके मन में आते थे और वह गाँव के बाबुओं की बकरियाँ चराने का काम करती थी। तो इसी दौरान उसकी मुलाकात हमारी लेखिका महाश्वेता देवी जी से हुई और पढ़ाई के प्रति प्रश्नों की जो प्रश्न पूछने की आदत थी तो लेखिका ने उसे पढ़ने के लिए प्रेरित किया और उन्हीं की प्रेरणा पाकर वह आगे पढ़ती गई और अपने छोटे भाई बहनों को, अपने संगी साथियों को भी प्रश्नों के उत्तर ढूँढने में मदद करती रही। तो ये थी मेहनती और बहुत ही अच्छी लड़की मोइना की कहानी। तो इस कहानी से बच्चों हमने क्या सीखा, आइए जानते हैं। तो देखिए, हम लोगों ने पाठ से क्या क्या सीखा बच्चों। पहला, हमारे मन में आए प्रश्नों के उत्तर हमें ढूँढने चाहिए। यदि आपके मन में कुछ भी ऐसे प्रश्न आते हैं तो आप उन्हें अपने घर घर के बड़े बुजुर्गों की मदद से भी पूछ सकते हैं, अपने शिक्षक शिक्षिकाओं की भी सहायता ले सकते हैं। उसके बाद है, बड़ों की सलाह माननी चाहिए। हमेशा बड़ों का सम्मान करिए, बड़ों का आदर करिए। और तीसरा, मेहनत का फल मीठा होता है। आप जितना मेहनत करेंगे आपको उसका फल उतना ही मीठा मिलेगा। इसके बाद आप लोगों ने देखा होगा आपकी पाठ्य पुस्तिका में एक प्रश्न है, इन शब्दों से प्रश्न पूछने वाले दो दो वाक्य बनाइए, क्यों और क्या। तो इन दोनों से आप दो दो वाक्य बनाइएगा। इसमें आप अपने पाठ्य पुस्तिका की भी मदद ले सकते हैं और अपने इसे हिंदी कॉपी में करने का प्रयास करिएगा। तो ये था पाठ तीन। अब इसी कड़ी में हम लोग पाठ चार पढ़ेंगे। तो ये है बच्चों पाठ चार, दान का हिसाब। ये कहानी एक कंजूस राजा की है जो कि गरीबों की, जरूरतमंदों की मदद नहीं करता था। तो एक बार उस देश में अकाल पड़ गया और लोग भूखे प्यासे मरने लगे। जब राजा के पास खबर आई तो राजा ने क्या कहकर टाला, यह तो भगवान की मार है, इसमें मेरा क्या कसूर। अब सभी बड़े परेशान, क्या करे। तब राजा को के दरबार में तीन दिनों बाद एक बूढ़ा संन्यासी आया और उसने चालाकी से राजा से कहा कि राजन, मुझे अट्ठारह दिन तक आप दान दीजिए और दान की राशि शुरू होगी एक रुपये से, लेकिन पहले दिन जो राशि आप देंगे, दूसरे दिन उसका दुगुना, तीसरे दिन उसका दुगुना राशि देना होगा। राजा बड़ा निश्चिंत हुआ, वो बोला ठीक है, और राजा दान के लिए तैयार हो गया। परंतु बच्चों, जब राज भंडारी ने देखा कि इस तरह से दुगुना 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 करते करते हमारा राज भंडार खाली हो रहा है, तब वो राजा को बताया कि देखिए राजन, किस प्रकार से हमारा राजकोष जो है वो खाली हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों, पहला दिन एक रुपया, दूसरा दिन उसका दुगुना दो रुपया, तीसरा दिन उसका दुगुना चार रुपए, ऐसे बढ़ते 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 अट्ठारहवां दिन वो राशि कितनी होती, दो लाख बासठ हजार एक सौ तैतालीस रुपए। राजा बहुत चिंतित, फिर वो लोग गए संन्यासी से बात किए, लेकिन संन्यासी टस से मस नहीं हुआ। अंत में बहुत समझाने पर साठ हजार रुपए की राशि पर जो राशि थी उससे संन्यासी मान गया। और एक्चुअली वो जो राशि थी, मदद की राशि, वो जरूरतमंदों की सहायता के लिए संन्यासी लेना चाह रहे थे। इस प्रकार राजा की हार हुई और प्रजा के बीच ये बात फैली कि हमारा राजा तो बड़ा दानी है और उसने हमें बचा लिया। तो इस प्रकार बच्चों, अपने प्रजा की, अपने राज्य की जो राजा होता है, ये उसका उत्तरदायित्व होता है कि वो अपने प्रजा की देखभाल करे। तो आइए अब हम लोग देखते हैं कि हमने इस पाठ से क्या-क्या सीखा। हमने क्या सीखा बच्चों? हमने सीखा जरूरतमंदों की हमें सहायता करनी चाहिए, मतलब जिन्हें जरूरत है उनकी मदद करनी चाहिए। अगर आपके पास है, आपके पास भगवान ने इतना कुछ दिया है तो आप उनकी मदद अवश्य करिए। दूसरा है, राजा को अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए। जो देश का राजा होता है बच्चों, उसका ये कर्तव्य होता है कि वो अपने प्रजा की देखभाल करे। और तीसरा, हमें अपने वचन का पालन अवश्य करना चाहिए। मतलब जैसे राजन ने वचन दिया था संन्यासी को, तो उनका क्या कर्तव्य था कि उन्हें अपने वचन का पालन करना था। तो ये था बच्चों इस पाठ से सीख। अब अब तक आपने पाठ तीन चार तो पहले भी प्रश्न उत्तर करा दिया गया है, शब्दार्थ भी करा दिया गया है, प्रश्नों के उत्तर मौखिक सब कुछ हो गया है। तो अब आप क्या करिएगा बच्चों, इन सबको अच्छे से याद कर लीजिएगा। और यदि आपने अपनी हिंदी कॉपी में प्रश्नों के उत्तर, मौखिक और शब्दार्थ नहीं लिखा है तो आप उसको अपनी हिंदी कॉपी में लिख लीजिएगा। तो ये था आपका आज का क्लास। अगली कक्षा में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय।